दोस्तों क्या आपको पता है अगर आप अपने हाथों को जादा देर तक पाने में भीगो कर रखते हैं तो ऐसी सिलवटे क्यों आ जाती है और एक सेरनी अपने बच्चे को हमेशा गरदन से पकड़ कर क्यों उठाती है और ऐसा करने से क्या बच्चे को दर्द नहीं होता है वेल ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट के इस सफर को सुरू करते हैं दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा जो सेरनी होती है वो अपने बच्चे को गर्दन से पकड़ कर उठाती है लेकिन क्या ऐसा करने से बच्चे को दर्द नहीं होता है तो देखो बिल्ली और सेर दोनों के गर्दन के पीछे एक सट डाउन बटन होता है और जब सेरनी उस बटन को दबाती है तो उसके बच्चे का पूरा सरीर हैंग हो जाता है और वो डी एक्षन मोड में चले जाते हैं और इससे बच्चे सांत और लचिले भी हो जाते हैं जिससे सेरणी अपने बच्चे को असानी से उठा कर सुरच्छी जगह पर ले जाती है ये बिल्कुल भी दर्दनाक नहीं होता है अगर आप चाहे तो बिल्ली के गर्दन के पीछे एक किलिप लगा कर बिल्ली के पूरे सरीर को हेंग कर सकते हो कुछ इस तरह से दोस्तों इन सारों दुआरा बनाए गई दुनिया की सबसे महगी चीज है अंतराष्टि अंतरिच इस्टेशन जिसे बनाने में 12 साल का समय लगा था और इसकी कीमत अभी के समय 150 बिलियन डॉलर के करीब आकी जा रही है और इसे मेंटन करने में हर साल 3 बिलियन डॉलर तक खर्च किया जाता है आप मेंसे ज़्यादातर लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि नोटबुक में ये जो मार्जिन होता है ये क्यों बनाया जाता है ज्यादातोर लोगों को लगता है कि इसमें points number डालने के लिए या फिर design के लिए बनाया जाता है लेकिन इसे चूहों के लिए बनाया जाता है दरसल पुराने जमाने में notebook के side को अकसर चूहे खा जाते थे तब ही से इन margin's को बनाया जाता है ताकि अगर चूहे side से notebook को खा भी जाता है तो बीच का जो लिखावट होता है वो खराब नहीं होगा दोस्तो एक इनसान अपने पूरे life में 1,60,000 km तक चलता है और इतने में वो इनसान पूरे अर्थ का चार चकर लगा सकता था वेसे चलना हमारे सेहत के लिए भी काफे फाइदे मंद होता है Cancer Research UK के according हर रोज के अवल 30 मिनट चलने से हमारे सरीर में कम फेट जमा होता है और कम फेट होने के वज़े से आप ज़्यादा फिट रहते हैं Fact No.8 दोस्तो आखर इंडियन किरकेट टीम के जर्सी में ये 3 इस्टार क्यों बनाये जाते हैं आप भी जानकर चोख जाओगे देखो भारती किरकेट टीम ने अब तक 3 विस्व कप जीते हैं 1983, 2007 और 2011 में और BCCI के लोगों के ऊपर ये 3 इस्टार इंडियन किरकेट टीम के तीन बार विस्व विजयता को दर्साती है वैसे 2024 का T20 विस्व कप इंडिया जीत पाएगा या नहीं कॉमेंट में जरूर बताना Next दोस्तों, अगर किसी घर में सोना रखा हुआ है और अगर उस घर में आग लग जाती है तो भी उस सोने को कुछ नहीं होगा क्योंकि अगर किसी घर में भीशन आग भी लग जाती है तो अभी वो सिर्फ 800 डिगरी Celsius तक का ही तापमान देगा और एक सोने को पिघालने के लिए कम से कम 1000 डिग्री सेल्सियस तो चाहिए ही चाहिए दोस्तो अगर आपने ट्रक को ध्यान से देखा होगा तो उसमें दो टायर हवा में लटका हुआ दिखाई देगा लेकिन एसक्यों किया जाता है तो देखो ये जो दो टायर होता है उसे ड्राइबर उपर या नीचे कर सकता है जब ट्रक में ज़्यादा लोड रहता है तब ड्राइबर इन टायरों को नीचे ले आता है और जब कम लोड रहता है तब उसे उपर कर लेती है नमबर 5, हमारा जो ग्रह है यानि पिर्थिवी वो 4.54 बिलियन वर्च पुरानी है लेकिन ये जो एस्ट्रोइड आप देख रहे हैं ये हमारे धर्ती से भी ज़्यादा पुरानी है लगवग 7 बिलियन वर्च पुरानी ये एस्ट्रोइड आउस्ट्रेलिया में 28 सितंबर 1979 को आस्मान से गिरा था और जो विज्यानिकों ने इस पर रिशर्च किया तो पता लगा कि ये 7 विलियन यर्च पुरानी है आपको जो ये ट्रेफिक सिग्नल दिखाई दे रहा है ये दुनिया का सब से पहला ट्रेफिक सिग्नल है जिसे लंदन में 1967 में लगाया गया था दोस्तों आपने अब तक बहुत सारे टाइप के राइस खाए होंगे जैसे कि बास्मती राइस, मिनी केट, एक्सेक्टरा लेकिन क्या आपको पता है पूरी दुनिया में 40,000 से भी ज़्यादा टाइप्स के राइस मिलते हैं हमारे भारत में है 6000 से ज़्यादा तरह के राइस उगाये जाते हैं केरल के रहने वाले गनेश सुब्रेमनियम जी ने दुनिया का सब से छोटा सोने का ताला बनाया है इस ताले का वजन महज 41 मिलिग्राम है, हाइट 30 मिलिवीटर और परिधी 1 सेंटिमीटर है दोस्तो अगर आप अपने हाथों को ज़्यादा देर तक पानी में भिगो कर रखेंगे तो आपके हाथों में ऐसी सिल्वटे आ जाती है ऐसा होता है पानी के अंदर नमी के कमी के कारण वेसी इसके कुछ फाइदे भी होते हैं जैसे कि सिल्वटे आने के बाद आप किसी भी चीज को मजबूती से पकड़ सकते हो और पेरों में सिल्वटे आने के बाद आप कम फिस लोगे वेल दोस्तो हमारा ये वीडियो अभी इतने में ही खत्म होता है एसे ही आमेजिंग फेक्ट जामने के लिए हमारे चेनल को सबस्क्राइब जरूर कर लेना धन्यवाद